आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Biciliate antherozoids are found in ferns. यहाँ पे बोला गया है कि antherozoids यानी जो मेल स्ट्रक्चर्स या फिर मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वो क्या होता है, वो ferns में पाए जाते हैं, जिनमें क्या होता है कि उनमें दो सीलिएटेड स्ट्रक्चर्स रहते हैं। यानी अगर हम यहाँ पे रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर बनाएं मेल का तो उसमें दो ऐसे सीलिया जो है वो पाए जाते हैं। और यही चीज जो है यहाँ पे स्टेटमेंट में दिया गया है जो कि फर्न का कैरेक्टर है। लेकिन अगर हम लोग डिटेल में देखें तो फर्न का जो कैरेक्टर होता है और फर्न के जो मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होते हैं उनमें क्या होता है कि मल्टी फ्लैजिलेटेड स्ट्रक्चर जो है वो पाए जाते हैं। और बेसिकली ये जो फ्लैजिला होते हैं ये इनको स्विम करने में हेल्प करते हैं ताकि ये जो स्ट्रक्चर है या फिर ये जो मेल गैमेट्स है ये मूव करके फीमेल तक जा पाए और उनको अच्छे से फर्टिलाइज कर पाए। तो फर्न में जो मल्टी फ्लैजिलेट पाए जाते हैं उनका स्ट्रक्चर इस तरीके से होता है जो कि मेल स्ट्रक्चर रहता है और उनमें ऐसे बहुत सारे फ्लैजिलास जो हैं वो पाए जाते हैं जो कि इनको हेल्प करते हैं फॉर द स्विमिंग। लेकिन जो यहाँ पे गिवन है स्टेटमेंट उसमें बाइसिलिएटेड लिखा है जो कि हमारा फॉल्स स्टेटमेंट हो जाएगा। बाइसिलिएट या फिर बाईफ्लैजिलेट का अगर बात करें तो ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि मॉसेस में पाए जाते हैं। मॉसेस में जो फ्लैजिला होता है उनका नंबर दो होता है या फिर उनको सीलिया भी कहा जाता है कहीं कहीं, तो उनका स्ट्रक्चर या फिर नंबर जो है वो टू इन नंबर होता है और इसी वजह से उनको बाइसिलिएट या फिर बाईफ्लैजिलेट कहा जाता है। लेकिन फर्न का जो स्ट्रक्चर है उनको मल्टी फ्लैजिलेट स्ट्रक्चर के नाम से हम लोग जानते हैं। तो यहाँ पे गिवन स्टेटमेंट जो है वो हम लोग फॉल्स लिख लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।